सुबह की इस जगमगाती रौनक के साथ वैंकूवर में शुरवात होती है हमारे डेटू की डाउन्टाउन से बस राइड लेकर हम जा रहे हैं कैपलानो सस्पेंशन ब्रिज पार्ग जो नौथ वैंकूवर के वन आफ ता मोस्ट आइकॉनिक प्लेसिस में से एक है डाउन्टाउन से बस राइड और एक छोटी सी वाक करके लगभग 30 मिनित पे आप यहाँ पहुँच सकते हैं और अगर आप अपने कार से आना चाहते हैं तो यहाँ पेट पार्किंग स्पेस भी मिल चाता है यहां एंटर करने के साथ ही आप यहां का मैप डाउनलोड कर सकते हैं जिसके पात स्टोरी सेंटर में आप यहां की पुरानी पिक्चर्स और इस ब्रिच से जोड़ी हिस्टरी के बारे में कई इंट्रस्टिंग फाक्स को पर सकते हैं कैपलानों में पिछले कुछ सालों में टोटन पोल्स को भी इंक्लूट किया गया है जो यहां के एंसेस्टर्स की हिस्टरी और कल्चर को रिप्रसंट करने वाले मॉनिमेंस हैं साल 1889 में हैंप रोप्स और सडार प्लैंक्स से बनाया गया ये पृच 1903 में स्टील केपल से रिप्लेस कर दिया गया इसकी टोटल लेंथ 140 मीटर्स और हाई 70 मीटर्स है यहां से केपलानो रिवर के अमेजिन व्यूज के साथ यहां की सीनिक ब्यूटी और माच्रल लांग्सकेप को आप इंजोई कर सकते हैं सस्पेंशन ब्रिज से आगे पढ़कर हम जा रहे हैं यहां के ट्रीट आप एडवेंचर की तरफ 2004 में बने इस ट्रीट आप एडवेंचर में साथ सिस्पेंशन ब्रिज हैं जो कनेक करता है कई सेंचरीज पुराने इंट्रीज को साथ ही फोरेस्ट फ्लोर से लगभग 110 फीट उपर का व्यू आप यहां इंजोई कर सकते हैं एक लंबी वाक के बाद नीचर के इन नजारों के साथ कॉफी और होट चॉकलेट का अलगी मजा है क्यापलानो सिस्पेंशन ब्रिज पार्क में बच्चों के लिए भी रेंफॉरेस्ट एक्स्प्लोर जैसे प्रोग्राम्स है जो बच्चों के लिए एक फ़न गिए क हैरो पता सब्स्पों के नीचर 허ınaी जागा जाम हैरोट में थीच़ प्रिज़े वाना आव स्पों Ilा बच्चों के साथ घानो में इन एम जारों के इन सभी के लिए घां हो उब स्रुष्णी भी तो, हैसे बच्चों के इन वाली चल्प्रॉरेस्प्ल्राम्स इन इन इन सभी अक्टिविटीज के बाद आप यहां के क्याफे, फूब ऑप्शिंस, गिफ्ट और सुवेनियर शॉप को भी विजिट कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको यह विडियो अच्छा लगा हूँ तो हमारे चैनल को लाइक, शियर और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें सी यू इन दे नेक्स फ्लॉग